Hello student, welcome to our YouTube study channel Mathematics.O। तो इस वीडियो हम करने वाले हैं class 9 के exercise 7.4 का question number 6, जो कि इस एक्सरसाइज का लास्ट question है, जिसमें दिया है show that of all line segment drawn from a given point not on it the perpendicular line segment is the shortest. क्या है देखो, सिंपल भाषा में समझाऊं आपको तो ये बोल रहा है कि अगर आपको एक लाइन दी जाती है इस तरह से, हम ये मान लेते हैं कि ये लाइन है एल, ठीक है, ये लाइन एल है, हम ये मान लेते हैं, और एक पॉइंट है जो कि इस लाइन पर नहीं है, सपोज करो ये एक पॉइंट है, ठीक है, जो कि इस लाइन पर नहीं है, ये पॉइंट हो गया ए। यहाँ से जब लाइन ड्रॉ की जाती है ऐसे ऐसे, ठीक है, तो ये बोल रहा है कि जो परपेंडिकुलर लाइन होती है वो सबसे छोटी होती है। तो सपोज करो कि हमारी परपेंडिकुलर लाइन क्या है, ये है, इसको मैं मान लेता हूँ बी, इसको मान लेता हूँ सी, तो ये क्या हो जाएगी, परपेंडिकुलर लाइन होगी हमारी, ठीक है। ये लाइन बोल रहा है कि ये लाइन जो होगी वो सबसे छोटी होगी, तो इसका क्या मतलब हो गया कि ये लाइन बड़ी होगी, है ना, तभी तो ये सबसे छोटी होगी। तो इसका सॉल्यूशन क्या है ये इस वीडियो में हम सीखेंगे। तो सिंपल सॉल्यूशन हो जाएगा इसका। तो क्या है, ए हमारा एक पॉइंट है ना, तो इधर लिखेंगे हम कि let A is any point, any point not lying on line L, ठीक है, and AB is perpendicular to L and C be the another point, another point on line L, ठीक है। इतना लिख लो आप पहले तो कि ए भी एक लाइन सेगमेंट हो गया जो कि परपेंडिकुलर है एल के, सी एक दूसरा पॉइंट हो गया जो कि एल लाइन पे है, ठीक है, जो जिससे हमने अपने एक और सी से ज्वाइन किया है। भाई कंपैरिजन करें किसी को, तो इसमें हमें, और अब इसमें प्रूव क्या करना है, तो इसमें लिखा हमें आगे टू प्रूव, इसमें प्रूव करना है हमें कि ए बी लाइन छोटी है ए सी से, दो ही लाइन है ना, तो ए बी लाइन छोटी है ए सी से, तो इधर लिखेंगे हम कि A B is smaller than A C, ठीक है, ये हमें इसमें प्रूव करना है। इसको कर देता हूँ मैं बॉक्स में बंद, ठीक है, जिससे क्या है हाईलाइटेड रहेगा ये हमारा।
समझ गए? तो इसका हम प्रूफ देखते हैं। प्रूफ, इसका प्रूफ क्या हो जाएगा? तो देखो ये क्या है, एक पूरा triangle है, ठीक है। इस triangle में ये वाला एंगल कितना है, 90 डिग्री है, ठीक है। क्यों? क्योंकि परपेंडिकुलर है। तो हम वही करेंगे कि इन triangle ए बी सी, इसमें हम लगाएंगे सबसे पहले एंगल सम प्रॉपर्टी, ठीक है। एंगल सम प्रॉपर्टी क्या होती है? वो होती है कि तीनों एंगल्स का सम कितना होता है, 180 डिग्री होता है ना। तो यानी कि angle A plus angle B plus angle C is equal to कितना होगा, 180 डिग्री होगा, ठीक है। रीजन क्या हो जाएगा, angle sum property of triangle. अभी एंगल बी की वैल्यू हमें पता है, पता है ना कितनी है, 90 डिग्री है। तो ये क्या हो जाएगा कि angle A plus 90 degree plus angle C is equal to 180 degree. अभी डिग्री वाले को हम एक साइड लेके जाएंगे, है ना, तो ये हो जाएगा कि angle A plus angle C is equal to 180 degree minus 90 degree. तो इसकी वैल्यू हो जाएगी angle A plus angle C is equal to 90 degree, ठीक है। तो देखो क्या है कि अकेला एंगल बी क्या था, 90 डिग्री था, और angle A plus angle C ये दोनों मिलकर क्या बना रहे हैं, 90 डिग्री बना रहे हैं। तो इसका क्या मतलब हो गया कि एंगल ए और एंगल सी क्या है, एक्यूट एंगल है, है ना। तो ये एंगल क्या है, सबसे बड़ा हो जाएगा, हो जाएगा। तो जब ये एंगल सबसे बड़ा हो जाएगा तो इसके सामने वाली साइड भी क्या हो जाएगी, सबसे बड़ी हो जाएगी, ठीक है। ये ए सी जब सबसे बड़ी हो जाएगी तो बाकी ये दो साइड क्या है, छोटी है, ए बी बी सी ये दोनों छोटी है, है ना। तो ये हमें निकालना है। लो ओवरली तो हमने निकाल लिया, बस क्या है इसको यहाँ दिखाना है बोर्ड पे। तो इधर लिखेंगे हम कि hence angle A and angle C must be an acute angle, ठीक, क्या है, एक्यूट एंगल्स, जिसका मतलब है विच इम्प्लाइज, जिसका मतलब है विच इम्प्लाइज एंगल, भाई हमें कौन सा चाहिए, ए बी है ना, ए बी साइड चाहिए हमें, तो इसके सामने कौन सा एंगल है, एंगल सी, ठीक है। तो इसका हम वैल्यू लिखेंगे, क्या लिखेंगे, which implies angle C is less than angle B, है ना। तो इसका क्या मतलब हो गया, देयरफॉर कि जो ए बी है, A B is smaller than A C. कैसे, आगे क्या करेंगे हम, सिर्फ रीजन लिख देंगे। क्या लिखेंगे रीजन, साइड Opposite to the larger angle is always larger. ठीक है, ये हमें प्रूव करना था, A B is smaller than A C, वो हमने कर दिया। ठीक है, समझ गए। तो इसको भी क्या है मैं बॉक्स में बंद कर देता हूँ, जिससे आप सबको क्लियर हो जाए कि जो हमने ये निकालना था वो हमने इधर निकाल दिया। तो ये भी बहुत सिंपल है, इसमें भी कुछ हार्ड एंड फास्ट नहीं है, बस क्या है आप प्रैक्टिस करते रहो। ये, ये चैप्टर से भी एक बार समझ नहीं आता है, आप जितनी ज़्यादा मैथ में प्रैक्टिस करोगे उतना ही ज़्यादा आपको मैथ ईजी लगेगा। ठीक है, तो आई होप आपको ये question समझ में आया है। तो इस question को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल subscribe नहीं किया है तो subscribe कीजिए। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's.